जो भी स्टूडेंट 2020 में बिहार बोर्ड से मैट्रिक पास किए हैं फर्स्ट डिवीज़न और सेकेंड डिवीज़न से, उन सभी का जो दस हज़ार रुपया मिलना था उसके लिए ऑनलाइन आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। तो किस प्रकार आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन करना है इस वीडियो को माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। आप लोगों को बता दूं कि जो भी स्टूडेंट एस सी एस टी से है तो जिसका सेकेंड डिवीज़न है वो भी इसमें आवेदन आसानी से कर सकते हैं और उन लोगों को भी आसानी से रुपया मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि किस प्रकार आप लोग आवेदन कर सकते हैं कुछ ही मिनटों में। तो अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर देख रहे हो तो इस तरह का अपडेट सबसे पहले देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर, इस वेबसाइट पर चले आना है। इस वेबसाइट पर किस प्रकार आना है तो आप लोगों को सिंपली अपने गूगल या क्रोम में जाकर सर्च करना पड़ेगा। देख लीजिए, लिखना है simply E D U, simply E D U लिख कर डी बी टी लिख देना आगा में। देख लीजिए मैं यहाँ पर लिख चुका हूँ, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए E D U D B T ये लिख कर सिंपली सर्च कर देना है अपने गूगल या क्रोम में। ये लिख कर सर्च करने पर आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप लोग को सबसे पहले ई कल्याण ऊपर में, सबसे ऊपर में दिखाई देगा, तो सिंपली ई कल्याण पर क्लिक कर देना है। ई कल्याण पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि आप लोगों को पहले मैं दिखाया था। या अगर आप लोग को यहाँ पर आने में थोड़ा भी दिक्कत होता है तो आप लोगों के लिए मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा हूँ, वहाँ से डायरेक्ट इस वेबसाइट पर यहाँ आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री बालक बालिका टेंथ पास प्रोत्साहन, मुख्यमंत्री बालक बालिका टेंथ पास प्रोत्साहन राशि 2020। जो भी स्टूडेंट 2020 में मैट्रिक में फर्स्ट डिवीज़न किया है और सेकेंड डिवीज़न किए हैं, उसको जो दस हज़ार रुपया फर्स्ट डिवीज़न वाला का और सेकेंड डिवीज़न वाला का आठ हज़ार रुपया जो मिलना है, उन सभी के लिए ये ऑनलाइन आवेदन हो रहा है। तो सिंपली ये ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सिंपली आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए गाइडलाइंस बताया गए हैं। आप लोग अगर ऑनलाइन करते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को, आप लोगों के पास ये डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है। तो आप लोगों को कुछ ही मिनटों में बता दूँ कि कौन-कौन डॉक्यूमेंट होना है अनिवार्य है। सबसे पहले आप लोगों के पास बैंक अकाउंट होना चाहिए, पासबुक होना चाहिए, उसका आईएफएससी कोड होना चाहिए। जो भी स्टूडेंट ऑनलाइन करेगा सिर्फ उसी का नाम से होना चाहिए। अगर आप लोगों को उसके स्टूडेंट के नाम से नहीं है तो आप लोग आवेदन इसमें नहीं कर सकते। अगर करते हैं तो आप लोगों को फॉर्म रिजेक्ट कर देगा। अगर आप लोगों को बैंक अकाउंट नहीं है तो सिंपली सबसे पहले अकाउंट ओपन करवा लीजिए, यानी अकाउंट किसी बैंक में जाकर खुलवा लीजिए और आसानी से ऑनलाइन कर लीजिए। लेकिन बैंक अकाउंट सिर्फ बिहार का ही होना चाहिए। बिहार में अगर बिहार के अलावा किसी दूसरे राज्य में है तो वो आप लोगों को यहाँ नहीं होगा। तो इसलिए आप लोग बिहार का खुलवाइए, आसानी होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आधार नंबर होना चाहिए। उसके बाद आधार नंबर होने के बाद आप लोगों के पास मोबाइल नंबर होना चाहिए। आप लोगों के पास अगर मोबाइल नंबर इसलिए होना चाहिए कि आप लोगों के पास एक ओटीपी जाएगा, इसलिए आप लोगों के पास मोबाइल नंबर भी अवेलेबल होना चाहिए ऑनलाइन करते समय। उसके बाद देख लीजिए चार नंबर में है फैमिली इनकम सर्टिफिकेट बिलो डेढ़ लाख। आपके पास जो है फैमिली इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। फैमिली इनकम सर्टिफिकेट आप लोगों के पास आय प्रमाण पत्र को बोला जाता है। आप लोगों को सिंपली ब्लॉक में ये सिंपली बन जाता है। अगर आप लोगों के पास है तो सिंपली ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक बात और, आय प्रमाण पत्र बनाते हैं तो आप लोग उस पर डेढ़ लाख से कम इनकम देना, तभी आप लोग इसमें ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास आय प्रमाण पत्र है तो उसमें अगर डेढ़ लाख से ऊपर हैं तो आप लोग ऑनलाइन नहीं आवेदन ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा करते हैं तो आप लोगों को फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसीलिए आप लोग ये फिर से चेंज करवा कर ब्लॉक से फिर से बनवा लीजिए जिसमें डेढ़ लाख से इनकम कम हो। उसके बाद देख लीजिए फिफ्थ नंबर में वही बैंक, आप लोगों को पहले बता दिया कि बिहार का ही बैंक होना चाहिए। उसके बाद ये सब होने के बाद आप लोग अब सिंपली ऑनलाइन आवेदन करने के लिए स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ देख लीजिए इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को सिंपली ऑनलाइन आवेदन करने के लिए click here to apply online पर क्लिक कर देना है। Online click here to apply online पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली आप लोगों को यहाँ पर आने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को दिखा रहा हूँ। यहाँ पर सिंपली अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है या जिसको पंजीयन क्रमांक बोलते हैं वो डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, या अगर आपके पास मार्क है, पता है कि कितना मार्क हमें टेंथ में आया है, फुल मार्क, वो डाल देना है। नहीं तो उसके बाद ये कैप्चा जो है इसमें फिल कर देना है। उसके बाद सिंपली लॉगिन कर देना है। चलिए मैं सभी चीज़ फिल करके दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर दिया हूँ। उसके बाद सभी चीज़ फिल करके आप लोगों को आगे भी दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप लोग साफ साफ देख सकते हैं मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर दिया। उसके बाद जो कितना मार्क आया है वो फिल करूँगा। वो फिल करने के बाद सिंपली कैप्चा नीचे में फिल करूँगा। उसके बाद सिंपली लॉगिन कर रहा हूँ। चलिए ये कैप्चा जो है इसमें सिंपली फिल कर देता हूँ। फिल कर दिया, उसके बाद सिंपली लॉगिन पर क्लिक करूँगा। लॉगिन पर क्लिक करते ही कुछ आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सर्वर थोड़ा स्लो है तो सिंपली यहाँ पर आने के बाद सिंपली वेट कर लेना है। वेट करने के बाद कुछ इस तरह का दिखाई देगा आप लोगों को। इस तरह का आप लोगों को सिंपली दिखाई देगा। तो सिंपली आप लोगों को क्या करना है, तो आप लोगों को सिंपली सबसे पहले यहाँ पर स्टूडेंट का नाम दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए सबसे पहले आप लोगों को अपडेट बैंक डिटेल फिल करना पड़ेगा। उसके बाद अपलोड इनकम सर्टिफिकेट करना है। उसके बाद फाइनली एप्लीकेशन सबमिट कर देना है। तो सिंपली आप लोगों को पहले बता दिया हूँ कि बैंक अकाउंट होना चाहिए, उसका जो एक पिक्चर लेकर भी अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद अपलोड इनकम सर्टिफिकेट जो जिसको आय प्रमाण पत्र बोला जाता है। तो आप लोग सभी चीज़ यहाँ पर रखने के बाद आप लोगों को सिंपली क्या करना है, तो जो चीज़ अपलोड करना है वो सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए सिंपली सबसे पहले मैं बैंक डिटेल पर क्लिक करता हूँ।
जैसे जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सभी चीज़ मैंने यहाँ पर बैंक डिटेल फिल कर दिया हूँ। फिल करने के बाद जो बैंक का पिक्चर होता है वो भी अपलोड कर दिया हूँ। अपलोड करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा। इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा तो सिंपली अपना IFSC code, account number सभी चीज़ फिल कर लेना है। फिल करने के बाद सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक करते ही आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। Simply bank detail fill submit हो गया। उसके बाद आप लोगों को इनकम सर्टिफिकेट पर क्लिक करके इनकम सर्टिफिकेट भी अपडेट कर देना है। उसके बाद सिंपली फाइनली सबमिट कर देना है। तो आप लोगों को मैं इस वीडियो में फुल प्रोसेस नहीं बताया, आगे वीडियो एक बनाने वाला हूँ, उसमें आप लोगों का स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा किस प्रकार सभी चीज़ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अगर आप लोग इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जैसे वो वीडियो आता है तो आप लोग आसानी से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत इस वीडियो में आता है, अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाकर कमेंट कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग लाइक इस वीडियो को ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।